नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर। दोस्तों, सुबह के लगभग छः साढ़े छः बज रहे होंगे और अभी मैं फटाफट अपने सारे काम गार्डन के निपटा रहा था और उनमें सबसे ज़रूरी जो काम होता है वो होता है पौधों को पानी देना। मैं अपने पौधों को इस टाइम पर जो है इनके watering का विशेष ध्यान दे रहा हूँ, क्योंकि ये वो टाइम है जिसमें अगर हम पानी देने से ज़रा सा भी चूके तो winterflowering plants हमारे जो हैं ये धीरे-धीरे करके जो है वो ड्राईबैक कंडीशन में जाएंगे और जल्दी से सूख कर या फिर जो है डल होकर ख़त्म हो जाएंगे। ऐसे में इनको जो मैं पानी दे रहा हूँ वो मिट्टी को चेक करके तो देता ही हूँ, लेकिन साथ ही साथ जो है इनको अलग-अलग तरीके से भी मैं पानी देता हूँ। जैसे कि ये winterflowering plants है, अभी आपको दिख रहा होगा, मैंने अभी इसको पानी दिया है और इसकी मिट्टी को मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। देखिए, मिट्टी अब पूरी तरीके से मॉइस्ट हो चुकी है, गुड़ाई के लिए जगह नहीं बची है, इस वजह से गुड़ाई नहीं हो पा रही है। तो मैं पानी इसको जो है रेगुलरली ऐसे मतलब पूरा ये पॉट जो है वो फुल कर देता हूँ, लेकिन दिन भर में जब तेज़ धूप हो जाती है, बिल्कुल तपती हुई धूप, तो उसके अंदर जो है ये पूरी तरीके से मतलब दूसरे दिन जब मैं इसको पानी देने के लिए तैयार होता हूँ तो ये इसकी मिट्टी पूरी तरीके से सूख गई होती है। प्लास्टिक पॉट के साथ कुछ अलग ही वो है। ये प्लास्टिक पॉट के अंदर जो प्लांट लगे हैं इनको डेली पानी नहीं देना होता है, इसको दूसरे दिन या तीसरे दिन पानी मैं दे रहा हूँ। अब दूसरी चीज़ पानी देने में हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें पानी देना कब है। पौधे जो हैं इनके लिए जैसे धूप ज़रूरी है, खाद ज़रूरी है, उसी तरीके से पानी जो है वो भी समय से मिलना ज़रूरी है। अगर हम इनको जैसे दोपहर की मतलब सुबह नौ दस बज गए और अच्छी खासी धूप लग गई, इनके पत्ते जो हैं वो डल से हो गए, और उसके बाद जब हम इनको पानी देते हैं तो होता क्या है कि वही चीज़ होती है ना कि भूख प्यास से कोई तड़प तड़प के मर जाए और उसके बाद लास्ट में हम उसके पास सारी सुख सुविधाएं लेकर पहुंच जाएं तो कोई मतलब उसका नहीं बनता है। तो सुबह हमको जब इनको पानी देना है तो पानी देने का समय जो है वो सही होना चाहिए। तो अभी सुबह के साढ़े छः बज रहे हैं, मैं पानी दे रहा हूँ क्योंकि मुझे आठ बजे तक जो है मिनिमम मैक्सिमम जो है आठ बजे तक जो है वो घर से निकल जाना होता है। तो अभी मैं पानी दे दे रहा हूँ। लेकिन अगर आप घर पे रहते हैं, आपको कहीं बाहर नहीं जाना है और मैक्सिमम जो है gardening जो कर रही हैं वो लेडीज़ होती हैं, वो ही सारे दिन पौधों का ध्यान रखती हैं, तो उनको तो घर पे अगर वर्किंग है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर वो घर से निकल रही हैं, घर पे घर पे ही रह रही हैं, तो मैक्सिमम नौ बजे तक वैसे तो अभी नौ बजे काफ़ी अच्छी खासी धूप हो जाती है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा मैक्सिमम नौ बजे तक, छः से नौ बजे के बीच में आप पानी देने का काम अपना जो है वो ख़त्म कर लिया कीजिए। रैननकुलस देखिए कितने प्यारे खिल रहे हैं, इतनी प्यारी फ्लावरिंग मेरे रैननकुलस में कभी भी नहीं हुई थी। और ये सारे इधर जेरेनियम रखे हुए हैं, अभी तो ये धीरे धीरे करके ब्लूम पर आ रहे हैं। कुछ पौधे ऐसे हैं जिनको थोड़ा मिस्टिंग की भी इस टाइम पर ज़रूरत है, जैसे कि हमारे इंडोर प्लांट। मैं अभी नीचे वाले मतलब इंडोर गार्डन में आप लोगों को लेकर चलूँगा तो फिर वहाँ पर जाकर मुझे वीडियो शूट करनी पड़ेगी, तो इस वजह से मैं यहीं पर जो है आपको दिखा देता हूँ। यहाँ ऊपर भी मैंने कोलियस अपने सारे रखे हुए हैं, देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं कोलियस। तो इन पौधों को मिस्टिंग की भी ज़रूरत होगी, क्योंकि कुछ पौधे ऐसे हैं जो अपने आसपास के एटमॉस्फेयर में जो है वो ठंडक का जो है मतलब उनको ज़रूरत होती है। तो ऐसे पौधों को मिस्टिंग करके भी पानी देना होता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, मैंने ये देखिए, मैं इनको मिस्टिंग करके पानी दिया है और साथ ही साथ इनकी मिट्टी को भी मॉइस्ट रखा है। बहुत अच्छी मॉइस्ट मिट्टी है मेरे इन पौधों की, पता नहीं आप लोगों को दिख रही होगी या नहीं। तो इस तरीके से जो मैं मैं इनको पानी दे रहा हूँ। अभी मैं इनकी कटिंग भी लगाऊंगा, क्योंकि अभी ये मेरा दूसरा लॉट जो है वो तैयार हो रहा है। इसमें ये वाला कलर आपको अब कम दिख रहा होगा, लेकिन ये वाले कलर के भी पौधे अब मेरे पास जो हैं, ये और ये, मतलब ये वाली जो वैरायटी है, दो पौधे ये हैं और एक वो ऊपर रखा हुआ है, और उसके बाद जो है जो साइड में है उसके ये दो हैं। तो अभी इसका जो है मैंने वो लगा लिया है। तो इस वाले के भी छोटे पौधे मुझे रख लेने चाहिए, क्योंकि मैं कोलियस ऐसा पौधा है जिनको अगर हम कटिंग से बचाते रहेंगे तो बहुत अच्छा होगा। और ये जो हमारे ऐसे प्लांट हैं, मतलब इस तरीके के winterflowering plants हैं, इनमें जो watering की फ्रिक्वेंसी रखनी है मैं आप लोगों को पानी देकर दिखाता हूँ। जैसे कि ये मेरा सिनेरेरिया का पौधा है और देखिए कितनी गजब की ब्लूमिंग हुई है मेरे सिनेरेरिया में। इसको पानी देने के लिए देखिए मैंने जो है ये पाइप मेरे पास है, इसी से मैं पानी दे रहा हूँ। और बचाना है, इनके फूलों पर पानी नहीं पड़ना चाहिए, वरना अगर इसके फूलों पर पानी पड़ जाता है तो ये फूल जो है वो उतने लॉन्ग लास्टिंग नहीं होंगे जितना इनको होना चाहिए। तो ऐसे ही मैं अपने पिटूनिया वगैरह में भी पानी देता हूँ, इनके फूलों के ऊपर पानी नहीं पड़ने देता। बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि जो है वो पिटूनिया वगैरह में भी मिस्टिंग करके पानी देते हैं। ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। इनकी मिट्टी के अंदर पानी देना है, इनके फूलों के ऊपर पानी बिल्कुल भी नहीं देना है। और इनके अंदर बहुत ज़्यादा watering भी नहीं करनी है, क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव पौधे होते हैं। जैसे ही इनके ऊपर ओवर watering होता है तुरंत ही ये मरने लगते हैं। और अब बात अगर परमानेंट प्लांट के ऊपर watering करने की है तो इनको इस तरीके से मिस्टिंग करके पानी देता हूँ। इनके पत्तों को पूरी तरीके से भिगो देते हैं, जिससे है क्या कि ये दिन की जो तेज़ तपिश होती है उसके अंदर ये थोड़ा मॉइस्ट अगर रहेंगे तो बच पाएंगे इस तेज़ गर्मी से, इनके पत्ते जो हैं वो झुलसने से बच पाएंगे। साथ ही साथ वो प्लांट जिनकी हमने प्रूनिंग कर रखी है, देखिए मैक्सिमम मेरे हिबिस्कस जो हैं सबको मैंने प्रून कर रखा है, तो ये ठंडक के बाद जो है अच्छे से ग्रोथ भी जो है समय से कर पाएंगे। इनके फुटाव के लिए इनको थोड़ा गर्म और थोड़ा ठंडा वातावरण जो है इनके लिए ज़रूरी होता है। तो दिन भर की तेज़ गर्मी तो रहेगी ही। देखिए काफ़ी सारे के अंदर जो है फुटाव शुरू भी हो गया है, लेकिन इनको मैं पानी जो दे रहा हूँ इसी तरीके से नहला कर दे देता हूँ। हाँ, थोड़ा बिंका वगैरह जो हैं उनके अंदर इस तरीके से पानी देने से बचना चाहिए, क्योंकि उनके ऊपर फंगस बहुत तेज़ी के साथ पनपते हैं। बाकी के जो हमारे पौधे हैं उनको हम खूब अच्छे से इसी तरीके से नहलाकर पानी दे सकते हैं। इस तरीके से अभी जैसे है क्या कि ये सावर देकर पानी देने में मिट्टी के अंदर मॉइस्चर जो है वो बहुत लंबे समय तक नहीं रहता। हो सकता है कि दोपहर के बाद ये मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, तो शाम को मैं फिर से इसी तरीके से जो है थोड़ा पानी इनके अंदर दे देता हूँ, या फिर अगर जो है कोशिश करता हूँ कि मिट्टी के अंदर शाम को जो है वो ज़्यादा पानी दे दूँ, जिससे जो है सुबह बहुत इनको मिस्टिंग करके जो पानी मिल जाए और थोड़ा मॉइस्चर शाम वाला जो है वो रुका रहे पॉट के अंदर, तो अच्छे से ग्रोथ कर पाएँ। और रोज़ के प्लांट के अंदर तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा ज़रूर इसी तरीके से जो है इनको जो है मिस्टिंग करके पानी दीजिए। ये न, इनको नहलाना ये अपने आप को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो दोस्तों ये है मेरे अपने पौधों को पानी देने का तरीका, और इसी तरीके से पानी मैं देता हूँ जो है इनको अच्छे से दे देता हूँ मिट्टी के अंदर। और प्लास्टिक पॉट में मुझे आ, मतलब watering की जो फ्रिक्वेंसी रखनी होती है वो उतनी जो है लगातार नहीं होती है, रुक रुक कर पानी देना होता है दूसरे तीसरे दिन, या फिर जो है तो कभी कभार तो चौथे दिन पानी देना होता है। तो इस मिट्टी के प्लांटर के अंदर जो प्लांट लगे हुए हैं उनको पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो उनको हर पर डे watering करनी होती है, और इसी तरीके से पाइप से कर देता हूँ तो जल्दी भी हो जाती है। और रही बात जो है परमानेंट प्लांट की, तो उनको भी मैंने दिखाया कि मैं किस तरीके से उनको पानी दे रहा हूँ। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.